Hello everyone, welcome back to my channel Rosera ITI class. चलिए पहले हम पिछले क्लास का, पिछले वीडियो का होमवर्क जो दिए थे उस होमवर्क पे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो होमवर्क का पहला क्वेश्चन था ये, क्या है, फाइंड द करंट, यानी सर्किट में हमें करंट को कह रहा फाइंड करने के लिए, धारा, विद्युत धारा को, इन एन एलिमेंट यानी सर्किट, ठीक ना, कोई परिपथ है उसमें से विद्युत धारा का मान कह रहा है। When the charge entering the element is, यानी चार्ज एंटरिंग यानी आवेश दे दिया है, Q का मान दे दिया है कितना, ten T coulomb, ten T C ten T coulomb, ठीक है। Where T is the time in second, यानी समय दे दिया है T जो कि सेकेंड में है, समय सेकेंड में होता है, मिनट में होता है, आवर में होता है, तो समय दे दिया है हमें टी सेकेंड में। तो अब इसमें से कह रहा है कि करंट का मान, यानी हिंदी में भी लिखे हुए हैं, किसी परिपथ में धारा ज्ञात कीजिए जब उसमें प्रवेश करने वाला चार्ज यानी आवेश टेन टी सी है, <coughs> जहाँ समय टी सेकेंड में है, तो क्या हो जाएगा विद्युत धारा का मान। चलिए देखते हैं इसका solution. साधारण सा क्वेश्चन है, सिंपल है। क्या होता है, धारा बराबर आई, इसमें देख लीजिए Q का मान दे दिया है, Q यानी आवेश, आवेश का मान कितना दे दिया है, टेन टी कूलम्ब, ठीक है। उसके बाद <coughs> और क्या दे दिया है, समय दे दिया है T, समय टाइम क्या दे दिया है, टी सेकेंड, सेकेंड में क्या पूछ रहा है, आई, धारा, विद्युत धारा, ठीक है, कि विद्युत धारा पूछ रहा है कितना एम्पियर, इसका मात्रक होता है। तो आई बराबर क्या होता है, Q अपन T, आवेशों के प्रवाह होता है ना, Q अपन T। तो Q का मान कितना है, टेन टी कूलम्ब, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे टेन टी। समय का मान कितना दिया हुआ है, टी सेकेंड, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टी, टी और टी कैंसिल हो जाएगा, कितना हो जाएगा दस एम्पियर, यानी आई बराबर कितना हो जाएगा दस एम्पियर। करंट का मान कितना निकला दस एम्पियर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दस एम्पियर, ये सी ऑप्शन, ठीक है, दस एम्पियर हो जाएगा। साधारण सा क्वेश्चन है, L M R C maintainer 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, If the distance between two equals charges, यानी दो आवेश है उसके बीच की दूरी है, बीच की दूरी को क्या कर रहा है, डबल्स, अगर डबल कर दिया जाए, दो आवेशित पिंड है, दो आवेशित वस्तु है, उसके बीच की दूरी को डबल कर दिया जाए, तब कह रहा है the force acting between the charge, तब फोर्स क्या होगा चार्ज के बीच, dash dash by a factor of dash dash, कमेगा घटेगा, और घटेगा तो कितना गुना घटेगा, बढ़ेगा तो कितना गुना बढ़ेगा। क्वेश्चन ये कह रहा है, यानी क्या कह रहा है क्वेश्चन, यदि दो समान आवेशों की दूरी, दो समान आवेशों के बीच की दूरी दुगुनी हो जाए तो दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला बल डैश गुना हो जाता है। इसको समझते हैं, कूलम्ब्स लॉ हम पढ़ाए हैं, ठीक है ना, कूलम्ब का नियम, उसमें क्या पढ़ाए हैं, दो आवेशित वस्तुओं के, दो आवेशित वस्तुओं, दो आवेशित पिंड जो होता है उसके गुणनफल के समानुपाती होता है, कूलम्ब्स फोर्स जो होता है उसके समानुपाती होता है, और दो आवेशित वस्तुओं के बीच के दूरी जो होता है, दूरी उसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। <coughs> यानी क्या होता है, F जो होता है दो आवेशित Q1 और Q2 दोनों आवेशित पिंडों के गुणनफल के समानुपाती होता है और उनके बीच के दूरी के वर्ग यानी अपन में हो जाएगा, ठीक है ना, के व्युत्क्रमानुपाती होता है, वर्ग यानी स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती यानी वन अपन में, ये होता है ना कूलम्ब्स लॉ में। अगर इसको बराबर करेंगे तो इक्वल्स टू के, और के बराबर होता है one upon four pi epsilon naught epsilon R होता है, ठीक है। तो अब देखते हैं, कह रहा है कि बीच के दूरी दुगुनी कर दिया जाए, यानी आर का मान टू आर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फोर आर का स्क्वायर हो जाएगा। सिंगल आर है तो आर का स्क्वायर टू आर करेंगे तो फोर आर स्क्वायर होगा कि नहीं होगा। तो क्या हो रहा है, जब <coughs> नीचे फोर आर हो रहा है, आर स्क्वायर है, अब फोर आर है, तो क्या फोर्स का मान बढ़ेगा या घटेगा। तो चूंकि यहाँ हर यानी डिनोमिनेटर अंश अपन हर, हर का मान अगर इंक्रीज होगा तो भागफल जो है सो उसका मान डिक्रीज होता जाएगा। वन अपन टू में और वन अपन फोर में बड़ा कौन सा होता है, वन अपन टू। भले फोर बड़ा डिजिट है लेकिन क्या है, अंश अपन हर, हर का मान इंक्रीज हो रहा है तो रिजल्ट जो है भागफल जो है सो डिक्रीज होते जाता है। ये भाग का नियम है, भाग है ये सिंपल सा। तो यानी आर का मान अगर इंक्रीज करते हैं तो यहाँ फोर्स का मान डिक्रीज होगा। और कितना डिक्रीज होगा, तो यहाँ फोर आर का स्क्वायर हो जाएगा, यानी चार गुना कम होगा। तो यही क्वेश्चन इसमें है। देखिए, यदि दो समान आवेशों के बीच की दूरी दुगुनी कर दी जाए तो दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला बल कितना गुना, चार गुना। तो क्या हो जाएगा, चार गुना क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, इंक्रीज, इंक्रीज तो हो नहीं रहा है, क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो कम हो रहा है तो क्या दोगुना कम हो रहा है, नहीं, कितना हो रहा है, तो चार गुना कम हो रहा है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा आंसर। ठीक है, आई होप कि अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है के डब्ल्यू एच विद्युत ऊर्जा डैश डैश के बराबर होता है। ठीक है ना, के डब्ल्यू एच यानी one K W H kilo watt hour, विद्युत ऊर्जा का मात्रक होता है किलो वाट आवर। ठीक है ना, डैश डैश के बराबर है, तो इसका कोई ये वैल्यू दिया ही नहीं मात्रक, इसमें भी कोई मात्रक वाट में दिया हुआ है और किलो कैलोरी में होता है। तो विद्युत ऊर्जा का मात्रक तो ऊर्जा का मात्रक तो किलो कैलोरी तो होता ही है। तो चलिए पहले इसको क्या करते हैं, जूल में परिवर्तित परिवर्तन कर लेते हैं, ठीक ना, परिवर्तित कर लेते हैं। तो इसका solution देखते हैं क्या है, क्या है वन किलो वाट आवर। तो पहले वाट में कन्वर्ट करेंगे और सेकेंड में, ठीक है ना, चूंकि जूल में परिवर्तित कर रहे हैं। तो one kilo watt hour, one kilo watt बराबर होता है एक हज़ार वाट। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक गुने एक हज़ार, ठीक, ये वाट हो जाएगा गुने। आवर है तो सेकेंड में बदलेंगे, पहले मिनट में बदलेंगे तो एक आवर में सिक्सटी मिनट और फिर सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं एक किलो वाट बराबर एक हज़ार वाट और एक आवर बराबर छत्तीस सौ सेकेंड। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, छत्तीस सौ इंटू एक हज़ार, ठीक, ये हो जाएगा आपको जूल में। ठीक, अब जूल को कैलोरी में बदलेंगे तो पहले हम जानते हैं एक कैलोरी बराबर होता है फोर पॉइंट वन एट जूल, तो वन जूल बराबर क्या हो जाएगा, One upon four point one eight calorie, ठीक। तो जब <coughs> एक जूल बराबर one upon four point one eight calorie हो जाएगा तो इतना जूल बराबर छत्तीस सौ गुने एक हज़ार गुने one upon four point one eight calorie हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स, पहले इसको ले लेते हैं ten to the power six, तीन दो पाँच और इधर दशमलव ले लिए तो छः हो जाएगा, ठीक है, सुविधा के लिए। और इंटू क्या हो जाएगा, यहाँ इंटू में क्या हो जाएगा, one upon four point one eight calorie हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, किलो कैलोरी ले लेते हैं। अगर इसमें थ्री माइनस कर देंगे तो के लिख सकते हैं, चूँकि थ्री ऐड कर दिए तब ना यहाँ पे वाट किलो हट गया। और जब किलो लगाएंगे इसमें तो इस तीन गो शून्य को हटा दिए तब यहाँ के लगा। यहाँ रिवर्स देख लेते हैं, यहाँ पे के हटाने के लिए तीन गो शून्य से मल्टीप्लाई करना पड़ा वन थाउजेंड से। अगर इसमें डब्लू में के लगाएंगे तो ये तीन गो शून्य हटा देंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, तीन गो शून्य को माइनस कर देंगे तो के लग जाएगा। और इसको अलग डिवाइड कर देते हैं, three point six into four point one eight into ten to the power three kilo calorie, ठीक है ना। अब इसको अगर काटते हैं तो लगभग लगभग 860 किलो कैलोरी निकलेगा इसका मान, ठीक है ना। इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो इसके मान के बराबर आएगा और ये ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ब्रिटिश <coughs> UPPCL में आया हुआ क्वेश्चन है और ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। एक ब्रिटिश अश्वशक्ति, एक ब्रिटिश अश्वशक्ति होता है, मैट्रिक अश्वशक्ति होता है, तभी तो हॉर्स पावर का वाट में कहीं लिखा रहेगा सात सौ, यहाँ पे सात सौ छियालीस रहेगा और कहीं लिखा रहेगा सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच वाट भी लिखा रहता है। तो वो क्या होता है, सात सौ पैंतीस <coughs> मैट्रिक अश्वशक्ति का मान, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ब्रिटिश अश्वशक्ति का मान। ब्रिटिश अश्वशक्ति का मान होता है सात सौ छियालीस और ये जो मान होता है ये होता है मैट्रिक अश्वशक्ति का मान, ठीक है ना। ये मैट्रिक अश्वशक्ति का मान है और ये ब्रिटिश अश्वशक्ति का मान होता है सात सौ छियालीस, ठीक है।
यदि 220 वोल्ट निर्धारित हीटर 110 वोल्ट की आपूर्ति से जुड़ा हो तो इसके द्वारा उत्पादित ऊष्मा क्या होगी? यानी हीटर को 220 वोल्ट चाहिए, ठीक है ना, ज़रूरत है उसको 220 वोल्ट, लेकिन हम आपूर्ति कर पा रहे हैं 110 वोल्ट, तो अब उससे ऊष्मा उत्सर्जित कितना होगा? क्या आधी हो जाएगी? आधी हो जाएगी, क्योंकि आधा वोल्ट दे रहे हैं, सीधे 220 का आधा दे रहे हैं, तो क्या आधी हो जाएगी या एक चौथाई हो जाएगी या फिर दुगुनी हो जाएगी? दुगुनी तो होगी नहीं, कम ही होगा, ठीक है ना, या समान रहेगा, उसमें क्या रहेगा? तो वो तो हम जानते हैं कि वोल्टेज कम देंगे तो कहीं ना कहीं आवेश कमी होगा, धारा कमी होगा, ऊष्मा भी कम होगा। तो इसका क्या होता है, हीट माना कि एक वोल्ट वी वन ले लेते हैं, 220 वोल्ट है, वी टू कितना है 110 वोल्ट, ठीक है। H one proportional to V one का स्क्वायर, वोल्टेज होता है हीट स्क्वायर होता है, और यहाँ एच टू वी टू का स्क्वायर, ठीक। तो इसको रेशियो में निकालेंगे, H one upon H two equals to V one upon V two का स्क्वायर, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं क्या हो जाएगा, H one upon H two equals to V one कितना है दो सौ बीस अपन वी टू एक सौ दस का स्क्वायर, कितना हो जाएगा दुगुना, ठीक है। तो कितना हो जाएगा H one upon H two बराबर दो दूना दो का स्क्वायर है, यानी क्या हो जाएगा एच वन इक्वल्स टू इधर एच दो दूना चार और ये एच टू इधर चलाएगा, यानी अगर हम एच टू निकालेंगे ना, चूंकि क्या दे रहे हैं 110 वोल्ट दे रहे हैं वी टू, तो यानी एच टू क्या हो जाएगा, एच टू बराबर इधर अपन में आ जाएगा, यानी एच वन अपन फोर, यानी एक चौथाई हो रहा है ना, सीधे चौथाई हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो यानी क्या हो जाएगा इसका आंसर, चौथाई हो जाएगा, एक चौथाई ऊष्मा उत्सर्जित होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत सामग्री के उस गुण को क्या कहते हैं जिसके कारण उसमें से धारा प्रवाहित होता है? विद्युत सामग्री में उस गुण को क्या कहते हैं जिससे विद्युत धारा प्रवाहित होती है? तो प्रेरक, अग्राहिता, चालकता, प्रतिरोध। प्रतिरोध तो बाधा उत्पन्न करती है, इंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करने के लिए, अग्राहिता, चालकता इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? चालकता। चालकता के कारण ही विद्युत धारा प्रवाह होता है, आवेशों का प्रवाह होता है, इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊष्मा की व्यवहारिक एसआई इकाई क्या होती है? तो हम लोगों को पता है कि जूल होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, जूल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 60 वाट और 25 watt lamps are of the same voltage rating. ठीक है ना, कहने का मतलब है कि एक अपने पास 60 वाट का बल्ब है और दूसरा 25 वाटेज का बल्ब है। ठीक है ना, दोनों को हम सेम वोल्टेज दे रहे हैं, 25 वाट है और 60 वाट है, दोनों को हम सेम वोल्ट दे रहे हैं। ठीक है ना, तब क्या कह रहा है कि प्रतिरोध जो है सो 25 वाट लैंप का क्या होगा, मतलब दोनों का कंपैरिजन है, है ना। 60 वाट और 25 वाट के दो लैंप समान वोल्टता अनुमत में है, 25 वाट लैंप का प्रतिरोध क्या होगा? तो चलिए देखते हैं। लोअर देन 60 वाट लैंप, ठीक है, क्या 60 वाट लैंप से कम होगा उसका प्रतिरोध? क्या 60 वाट के समान होगा? क्या 60 वाट से ज़्यादा होगा? इसमें से कोई भी नहीं। तो इसका solution देख लेते हैं, तब इसका टुक्का नहीं मारना है, ठीक है ना। तो क्या होता है, पावर बराबर होता है ना वी स्क्वायर अपन आर, एक होता है वी इंटू आई और एक होता है V square upon R. I का मान देने के बाद <coughs> वी स्क्वायर अपन आर हो जाता है। तो इसको आर अगर इधर करते हैं तो वी स्क्वायर अपन पी हो जाता है, ठीक है। अब देखिए इसमें समान वोल्टेज दे रहे हैं, दोनों में सेम वोल्टेज दे रहे हैं, प्रतिरोध पूछ रहा है, एक में है वोल्टेज, दोनों का सेम वोल्टेज है। अब बस पावर इंक्रीज और डिक्रीज हो रहा है, एक है 60 वाट का, एक है 25 वाट का। अगर इसको इंक्रीज करते हैं, अगर यहाँ P अगर इंक्रीज करते हैं तो रेजिस्टेंस क्या होगा, यहाँ पे P अगर इंक्रीज करेंगे इसका मान वैल्यू होगा और ये सेम है तो इसका मान घटेगा ना, तो यानी क्या है R जो है सो घट रहा है। अगर P का मान घटा रहे हैं तो R का मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो क्या हो जाएगा, अगर तो 60 वाट और 25 वाट में अगर पावर अगर बढ़ा रहे हैं तो प्रतिरोध क्या हो रहा है, घट जा रहा है। तो यानी किसका 25 वाट लैंप का प्रतिरोध क्या हो जाएगा, यानी 25 वाट जो है सो कम हो रहा है, तो 60 वाट के प्रतिरोध से ये ज़्यादा होगा, होगा ना ज़्यादा, क्योंकि 25 वाट यहाँ दे रहे हैं और 60 वाट देंगे तो घट जाएगा और 25 वाट देंगे तो बढ़ जाएगा, यानी 25 वाट का प्रतिरोध बढ़ जाएगा किससे, 60 वाट से। तो क्या हो जाएगा, हायर देन 60 वाट लैम्प। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है ना, हायर देन 60 वाट लैम्प, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है filament resistance of 20 watt bulb and 40 watt bulb both rated to same voltage of operation is in the ratio. प्रचालन में अनुमत एक समान वोल्टता का दो बीस वाट बल्ब तथा 40 वाट बल्ब का तंतु प्रतिरोध अनुपात क्या है। एक बल्ब दो बल्ब है जो डिफरेंट वाटेज का है और उसमें पावर वोल्टेज जो है सो सेम दे रहे हैं, ठीक है ना। एक 20 वाट का बल्ब है, एक 40 वाट का बल्ब है और दोनों में यानी तो 220 220 वोल्ट दे रहे हैं या 110 110 वोल्ट दे रहे हैं या 50 वोल्ट 50 वोल्ट इस तरह का दे रहे हैं उसमें, ठीक है ना। तो अब उसके तंतु का प्रतिरोध ज्ञात करना है, तो क्या हो जाएगा, तंतु का प्रतिरोध, इसका solution, ठीक है, तुक्का नहीं मारना है। क्या होता है, पावर बराबर वी स्क्वायर अपन आर होता है, ठीक है ना। वी आई होता है और आई बराबर Ohm's law V equals to I R, तो आई बराबर वी अपन आर, तो क्या हो जाएगा V into V, V square upon R, ठीक है। तो आर का मान निकालेंगे तो आर बराबर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपन पी, यहाँ से, ठीक। अब देखते हैं अलग अलग वोल्टेज तो सबका समान दे रहे हैं, पावर दोनों का अलग अलग है, ठीक है। तो एक आर वन निकाल लेते हैं, आर वन कितना, वी स्क्वायर अपन पी कितना मान है, 20 वाट, ठीक। आर टू निकाल लेते हैं, V square upon R P, P two क्या है, 40 वाट, दोनों का अलग अलग निकाल लिए, ठीक। अब क्या करते हैं, दोनों का रेशियो निकालना है, आर वन और आर टू का रेशियो निकालना है, तो R one ratio R two, तो क्या हो जाएगा, वी टू अपन ट्वेंटी भागा वी टू अपन चालीस, ठीक है। किसी किसी को कैलकुलेशन थोड़ा सा टफ होता है, मैथ कमज़ोर होता है, तो कोई दिक्कत नहीं, शॉर्टकट नहीं मारेंगे, ठीक, R one upon R two equals to क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपन ट्वेंटी, और यहाँ क्या हो जाएगा, ये पलट जाएगा तो क्या हो जाएगा फोर्टी अपन वी टू, भाग है तो ये पलट जाएगा, बीस दूना चालीस, ठीक है। वी टू और वी टू दोनों का समान वोल्टेज है तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा R one upon R two बराबर क्या हो जाएगा टू अपन वन, यानी रेशियो देखा जाए R one ratio R two का क्या हो जाएगा टू रेशियो वन हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, टू रेशियो वन, इसका आंसर टू रेशियो वन हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए कहते हैं, देख रहे हैं ना, ऐसा ऐसा क्वेश्चन है, अगर हम आज से अगर तीन चार वीडियो पहले ही अगर इसको हम ख़त्म कर देते तो क्या ये सब क्वेश्चन हम डिस्कस कर पाते? और यही वजह है क्वेश्चन डिस्कस ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं करने की वजह से कंपटीशन नहीं निकल पाते हैं, जबकि ये क्वेश्चन इसी चैप्टर का है। अब ये क्वेश्चन क्या ट्रांसफार्मर और मोटर जनरेटर में डिस्कस करेंगे कि इसी चैप्टर में ना, ठीक है। तो प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, a resistor is connected to a voltage source, ठीक है। रजिस्टर यानी कोई लोड कनेक्टेड है, उसमें जो प्रतिरोध है वो किसी वोल्टेज स्रोत से जोड़ा गया है। What will happen to the power dissipated in the resistor if the voltage is double, ठीक है। एक प्रतिरोधक को किसी वोल्टता स्रोत से जोड़ा गया है, यदि वोल्टता दुगुनी की जाती है तो उस प्रतिरोधक में विसरित होने वाली शक्ति का क्या होगा। अब देखिए पहले क्या था, वोल्टेज समान था, ठीक है। अब वोल्टेज को डबल कर दिया जाता है तो अब पावर में क्या अंतर होगा वो देखते हैं, ठीक है। वोल्टेज डबल कर दिया जाता है और प्रतिरोध जो है सो सेम है, प्रतिरोध सेम है, यानी उसमें क्या था कि जितना वाटेज का था तो वाटेज डिफरेंट तो प्रतिरोध भी डिफरेंट हो जाता था, ठीक है ना। इसमें कह रहा है कि प्रतिरोध जो भी लोड है उसका प्रतिरोध सेम है, वोल्टता को दुगुनी कर देती है, तो अब पावर में क्या अंतर होगा, तो इसका solution है।
क्या हो जाता है, पावर बराबर वोल्टता और रेजिस्टेंस के रेशियो में तो वी स्क्वायर अपन आर होता है, ठीक है। तो अब पावर देखना है, तो एक P1 में क्या होता है, P1 में वोल्टता सेम है, ठीक, और प्रतिरोध सेम है, वी वन है, ठीक है ना। और दूसरा इसको समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है। दूसरा P2 जो लेते हैं उसमें टू भी कर देते हैं, वोल्टता दुगुनी होती है, दुगुनी कर दी जाती है, तो टू भी का स्क्वायर अपन में क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। इसको समीकरण दो ले लेते हैं, ठीक है। अब क्या है, दोनों का रेशियो निकालते हैं, समीकरण एक भागा दो, ठीक है। तो P1 अपन P2, तो क्या हो जाएगा, V2 का स्क्वायर अपन आर, आ गुने ये भाग में है ये पलट जाएगा, ठीक है ना, तो आर अपन टू भी का स्क्वायर हो जाएगा। ये आर और ये आर कैंसिल हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा वी स्क्वायर, दो दूना चार V square, V square V square cancel, तो क्या हो जाएगा P one upon P two equals to one upon four. तो क्या हो जाएगा, <coughs> क्रॉस मल्टीपल करेंगे, फोर पी वन बराबर पी टू, ठीक है। अब पूछ क्या रहा है, रेशियो, रेशियो पूछ रहा होने वाली शक्ति P1 और P2 में क्या हो जाएगा, दुगुनी हो जाएगी, चौगुनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी, चौथाई हो जाएगी। P1 के कंपैरिजन में P2, यानी P1 जो है सो हो जाएगा one upon four P two, यानी इसका आंसर जो है सो हो जाएगा चौगुनी हो जाएगी, बिकम्स फोर टाइम्स चौगुनी हो जाती है, ठीक है ना। वो कैसे हो जाती है चौगुनी, देखिए एक प्रतिरोधक को किसी वोल्टता स्रोत से जोड़ा गया है, ठीक है। यदि वोल्टता दुगुनी की जाती है, वोल्टता दुगुनी कर दी जाती है तो प्रतिरोध में विसरित होने वाली शक्ति का क्या होगा। तो वोल्टता दुगुनी कर दी गई है, पहले P था, P1 था, उसमें वोल्टता भी था, ठीक है, प्रतिरोध दोनों में समान है। P2 में वोल्टता को दुगुनी कर दी गई है, ठीक है, इसका प्रतिरोध समान है, ठीक। अब क्या है, P1 अपन P2 किए तो P1 अपन P2 में क्या है, V स्क्वायर अपन आर हो गया, ठीक है।
और इसमें क्या है, टू भी का स्क्वायर अपन आर, तो ये भाग में है तो ये पलट जाएगा, आर अपन टू भी का स्क्वायर हो जाएगा, V square V square cancel, R R cancel और दो दो ना चार हो जाएगा, वन अपन फोर हो जाएगा, यानी P one upon P two equals to one upon four, ठीक है ना। तो यहाँ पी, अ, क्रॉस मल्टीपल करेंगे तो four P one equals to P two, यानी चार गुनी <coughs> चौगुनी हो जाती है यहीं पे, है कि ना, चौगुनी हो जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा बिकम्स फोर टाइम्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, the energy consumed by two hundred watt bulbs and four two hundred watt bulbs in ten hour time is, यानी दस घंटे की अवधि में दस घंटा में दो सौ वाट का बल्ब और चार दो सौ वाट का बल्ब द्वारा उपभोग की गई है, तो ऊर्जा क्या होगा, विद्युत ऊर्जा निकालना है। और इस पे कई बार हम क्वेश्चन करा चुके हैं, ठीक है ना, और ये क्वेश्चन इसरो में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक बार और देख लेते हैं, वीडियो पॉज करके आप लोग पहले से बना सकते हैं, ठीक है ना, नहीं बने तो वीडियो को कंटिन्यू करके देख लीजिए solution, ठीक है। तो क्या होता है, खपत विद्युत ऊर्जा बराबर कुल शक्ति गुने कुल समय अपन में एक हजार, ठीक है। तो कुल शक्ति क्या है, पावर, पावर पहले निकालना है, तो क्या है, समय तो बाद में, दो सौ वाट का बल्ब है, यानी एक बल्ब सौ वाट का है तो दो बल्ब कितना हो जाएगा, दो सौ वाट। तो इधर क्या हो जाएगा, दो गुने सौ, ठीक है। और इधर कितना है, चार दो सौ वाट का बल्ब है, तो इधर जोड़ देंगे, एक दो सौ वाट तो दो सौ दो हो जाएगा, तो दो सौ गुने दो तो चार है, तो चार गुने दो सौ, ठीक है। इधर कुल समय गुना में कुल समय, तो गुना में टोटल समय कितना है दस घंटा, तो दस आवर हो जाएगा, ठीक है, अपन में वन थाउजेंड, ठीक, एक शून्य तो कैंसिल हो जाएगा। अब इधर देखते हैं दो सौ प्लस चार दूना आठ सौ, ठीक है, इंटू वन तो कैंसिल हो गया, इधर वन हंड्रेड, तो क्या हो जाएगा आठ दो एक हज़ार, अपन में एक सौ, क्या हो जाएगा खपत विद्युत ऊर्जा बराबर दस के डब्ल्यू एच। क्या दस के डब्ल्यू एच है आंसर? हाँ है, ऑप्शन डी हो जाएगा दस के डब्ल्यू एच। तो इसका आंसर हो जाएगा दस के डब्ल्यू एच, ठीक है। नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट है कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही है जो पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है ना, तो इसको ध्यान में रखना है, याद रखना है। जैसे देखिए एक, एक सौ इकतीस नंबर, विद्युत आवेश प्रवाहित हो सकता है, ये BMRC Electrician 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो उसका आंसर था चालकों के माध्यम से। विद्युत प्रवाह किसके द्वारा होता है? चालकों के माध्यम से। क्या कुचालक पदार्थ में होता है? नहीं। क्या चालक पदार्थ, अर्धचालक भी चालक ही हुआ, ठीक है ना, चालकों के माध्यम से, ठीक है। धातु के तार में विद्युत का प्रवाह होता है किसके कारण? तो इलेक्ट्रॉन के कारण। इलेक्ट्रॉन्स में कौन सा इलेक्ट्रॉन्स? परमाणु के नाभिक में, नाभिक के ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। नाभिक में तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और बाह्यतम कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन्स होती है उसमें भी मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण होती है, ठीक है ना। अगर ऑप्शन में मुक्त इलेक्ट्रॉन्स होता है तो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स पे क्लिक मारते हैं, जो कि JMRC Electrician 2016 और IOF 2014 इस एग्जाम में 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है, साधारण सा और कई बार पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट 133 नंबर, धारा के तीन प्रमुख प्रभाव हैं। क्या क्या प्रभाव है? विद्युत धारा जब प्रवाहित होता है तो क्या क्या होता है? अगर हीटर में प्रवाहित होता है तो ऊष्मीय ऊर्जा, बल्ब में प्रकाशीय ऊर्जा, मोटर में चुंबकीय ऊर्जा, बैटरी में रासायनिक ऊर्जा, है ना। तो ऊष्मीय, चुंबकीय और रासायनिक। आरआरबी चंडीगढ़ 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है ना। उसमें ऑप्शन में ऊष्मीय, चुंबकीय और रासायनिक प्रभाव होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट 134 नंबर, एक चार्ज किए हुए खोखले गोले में विभव होगा।
क्या होगा? एक चार्ज किए हुए खोखले गोल, गोले में बाहरी सतह के बराबर, जो कि सीआरपीएफ कांस्टेबल 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट 135 नंबर, एक असमान आवेशित गोले के भीतर प्रवेश करते हैं तो विद्युत विभव भी उतना ही रहता है जितना सतह पर, ठीक है ना, जो कि सीआरपीएफ कांस्टेबल Electrician 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। 136 नंबर, एक चालक में एक एम्पियर धारा प्रवाहित होती है तो प्रति सेकेंड इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होगा, क्या होगा? 6.25 into ten to the power eighteen electron, जो कि <coughs> विजाग स्टील Electrician 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, धारा ले जाने वाले दो समांतर तारों के बीच का बल किसकी परिभाषा के लिए प्रयोग होता है? एम्पियर, ठीक है। धारा ले जाने वाले दो समांतर तारों के बीच का बल किसके परिभाषा, धारा हुआ तो एम्पियर, ठीक है, जो कि आरआरबी कोलकाता 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, कितने इलेक्ट्रॉन मिलकर एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा बनाते हैं? कितने इलेक्ट्रॉन मिलकर एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा बनाते हैं? तो 6.25 into ten to the power twelve, जो कि आरआरबी कोलकाता 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, विद्युत वाहक बल आवश्यक होती है, इसमें ऑप्शन था तो इलेक्ट्रॉन्स को गतिमान करने के लिए। अगर ईएमएफ नहीं रहे, फोर्स नहीं रहे तो इलेक्ट्रॉन्स गतिमान नहीं हो सकता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स पे धक्का देता है ईएमएफ ही, ठीक है ना। तो ये जो है सो आरआरबी इलाहाबाद एलपी 2008 और आईओएफ 2013 में और भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, एक खोखले गोलीय चालक के भीतर क्या होता है? एक खोखले गोलीय चालक के भीतर <coughs> विद्युत क्षेत्र शून्य होता है, जो कि डीएमआरसी में आया हुआ क्वेश्चन है 2017 Electrician, ठीक है ना। और इससे पहले भी हम क्वेश्चन डिस्कस कराए हैं। और यही कारण है कि जब बारिश का समय होता है, बिजली कड़कती है, बादल गरजता है, तो उस समय फोर व्हीलर जो होता है उसके अंदर पूरे शीशा पैक करके आदमी सुरक्षित रहते हैं। उस पैक हो जाने में ही सबसे भलाई है, ठीक है ना, क्योंकि अंदर में जो है विद्युतीय क्षेत्र जो होता है सो शून्य होता है, ठीक है ना।
नेक्स्ट, पृथ्वी का प्रतिरोध क्या होता है? शून्य होता है, जीरो होता है। एकदम मोस्ट इम्पोर्टेंट याद रखना है। अभी प्रतिरोध नहीं पढ़ा है, प्रतिरोध में पढ़ाएंगे। तो पृथ्वी का प्रतिरोध जो होता है सो बिल्कुल शून्य होता है, ठीक है ना, जो कि U P R V U N L में पूछा गया क्वेश्चन है, Electrician 2015 में आया है, ठीक है ना, और भी एग्जाम में आए हुए हैं। विद्युत ऊर्जा की इकाई है वोल्ट एम्पियर घंटा, जो कि UPPCL और भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है 2016, ठीक है ना। विद्युत आवेश का यूनिट है कूलम्ब, ठीक है, UPPCL 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। धारा प्रवाह के परंपरागत सिद्धांत के अनुसार धारा प्रवाहित होती है धनात्मक से ऋणात्मक की ओर। जब विद्युत धारा पढ़ा है तो उसमें हम बताए हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है, आदर्श धारा स्रोत में शून्य होता है, क्या होता है, क्यों होता है? आदर्श धारा स्रोत में शून्य होता है आंतरिक चालकता के कारण, ठीक है। नेक्स्ट है, स्थैतिक विद्युत उत्पन्न होती है घर्षण के कारण बस। Electricity दो प्रकार की होती है, एक होती है स्थैतिक और दूसरा होती है डायनामिक, ठीक है। इलेक्ट्रिक स्थैतिक जो एबोनाइट की छड़ और रेशम के कपड़ों में आपस में घर्षण होता है तब स्थैतिक विद्युत उत्पन्न होती है। और चल विद्युत, गतिमान विद्युत, डायनामिक Electricity वो जो होती है चुंबकीय क्षेत्र में आ, कोई कंडक्टिंग मटेरियल को घुमाते हैं तो वो चुंबकीय क्षेत्र को काटता है, चुंबकीय रेखा को काटता है, तब उसमें ईएमएफ जनरेट होती है, तब उससे गतिमान चल विद्युत डायनामिक Electricity उत्सर्जित होती है, उत्पन्न होती है, ठीक है। आई होप कि इतना तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में और भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, <coughs> ठीक है ना। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर आएंगे रेजिस्टेंस पे, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।